गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज हम हिंदी वन में मुहावरे और उनके अर्थ पढ़ेंगे। बेटा, आप लोग का फाइनल एग्ज़ाम में पाँच से लेकर पच्चीस तक फाइव टू ट्वेंटी फाइव मुहावरे आने वाला है। तो चलिए देखते हैं। फाइव में क्या राइट है? आँख का तारा। इस मुहावरे का अर्थ होगा बहुत प्यारा। नेक्स्ट है बेटा, आँखें खुलना। आँखें खुलना का अर्थ क्या हो जाएगा? सच्चाई पता लगना। आगे देखिए, दांत खट्टे करना। दांत खट्टे करना का अर्थ है हराना। नेक्स्ट है पीठ थपथपाना। पीठ थपथपाना का अर्थ हो जाएगा शाबाशी देना। कोई आप ऐसा काम करते हो, कोई अच्छा काम करते हो तो लोग आपको पीठ थपथपा कर क्या करते हैं? शाबाशी देते हैं, ठीक है, आपकी प्रशंसा करते हैं। नेक्स्ट है खून खौलना। खून खौलना का अर्थ होता है बेटा गुस्सा होना, ठीक है, बहुत क्रोध, क्रोधित होना, गुस्सा होना, खून खौलना का अर्थ होता है। नेक्स्ट है दिन रात एक करना। दिन रात एक करना का अर्थ हो जाएगा मेहनत करना। आगे देखिए छक्के छुड़ाना। छक्के छुड़ाना का अर्थ होता है हरा देना। यहाँ देखिए दांत खट्टे करना का भी अर्थ है हराना और छक्के छुड़ाना का भी अर्थ है हरा देना। नेक्स्ट है प्राण सूखना। प्राण सूखना का अर्थ होगा बहुत डर जाना। कोई आप ऐसा काम किए हो, गलत काम, और उससे क्या होता है, यह बात पता चल जाने पे क्या होता है, प्राण सूख जाता है, यानी कि बहुत डर लगता है। चंपत हो जाना। चंपत हो जाना का अर्थ हो जाएगा भाग जाना। नेक्स्ट है मुंह की खाना। मुंह की खाना का अर्थ है हार जाना। अब यहाँ देखिए छक्के छुड़ाना और दांत खट्टे करना का अर्थ है हरा देना और हराना, और मुंह की खाना मतलब हार जाना, जस्ट उसका उल्टा हो जा रहा है। लाल पीला होना। लाल पीला होना का अर्थ होता है गुस्सा होना। नेक्स्ट है गले का हार होना, बहुत प्यारा होना। नीचा दिखाना। नीचा दिखाना का अर्थ होगा बेटा अपमान करना।
नेक्स्ट है आस्तीन का सांप। आस्तीन का सांप का अर्थ होता है धोखा देने वाला। आगे देखते हैं, हिम्मत न हारना। हिम्मत न हारना का अर्थ हो जाएगा साहस न छोड़ना। नेक्स्ट है पेट में चूहे कूदना, भूख लगना। पेट में चूहे कूदना का अर्थ क्या होता है? भूख लगना। खुशी से नाच उठना। आगे है खुशी से नाच उठना, उसका अर्थ होगा अत्यधिक प्रसन्न होना। नेक्स्ट है बेटा स्वर्ग सिधारना, इसका अर्थ होता है मर जाना। बाएं हाथ का खेल, बहुत आसान काम को हम लोग क्या बोलते हैं? बाएं हाथ का खेल। जो काम आपके लिए आसान हो, इजी होता है, तो उसके लिए बोला जाता है बाएं हाथ का खेल। इसका अर्थ हो जाएगा बहुत आसान काम। नेक्स्ट है हृदय से लगाना। हृदय से लगाने का अर्थ हो जाएगा प्यार से गले लगाना। और लास्ट में बेटा हाथ फैलाना। हाथ फैलाने का अर्थ होता है भीख मांगना। तो ये आपका number five to twenty five, पाँच से लेके पच्चीस तक ये मुहावरा है जो आपका नेक्स्ट एग्जाम में आने वाला है। अब आगे मैं आपको विलोम शब्द बताऊंगी। विलोम शब्द बेटा आपका आय से लेकर हर्ष तक, आय से स्टार्ट होके बेटा कहाँ तक आने वाला है? हर्ष तक आने वाला है। तो चलिए उसको भी हम लोग देख लेते हैं, क्योंकि ये सब आप लोग का क्या है, पहले पढ़ा हुआ है। तो चलिए देखिए, आय का उल्टा क्या हो जाएगा? व्यय। आय मीन्स होता है आमदनी और व्यय मीन्स होता है खर्च। नेक्स्ट है पूर्ण। पूर्ण मीन्स पूरा और उसका उल्टा हो जाएगा अपूर्ण, मतलब अधूरा। पूर्ण का अपूर्ण, आसान, मुश्किल। अब मुश्किल देखिए कैसे राइट करते हैं। आप यहाँ देख रहे हो माँ में छोटे उ लगे हुए हैं, तालव्य स का में आधा स आपको लिखना है, उसमें छोटी ई लगानी है और क ल लिखा हुआ है मुश्किल, लेकिन पढ़ेंगे इसको मुश्किल। जो भी आधे अक्षर के शब्द होते हैं बेटा, उसके पहले अगर छोटी की मात्रा लगी हुई है तो इसका उच्चारण इस शब्द के बाद वाले अक्षर के साथ होता है, तो ये हो जाएगा मुश्किल। अपना, पराया, स्वर्ग, नरक। सुख, सुख का उल्टा दुख। उदय, अस्त, उदय मीन्स उगना भी होता है, अस्त मीन्स डूबना। सावधान, सावधान का उल्टा हो जाएगा असावधान। परिश्रमी, आलसी, साधारण, असाधारण। निडर, निडर का उल्टा डरपोक। प्रश्न, उत्तर, आशा, आशा का उल्टा क्या होगा? निराशा। युद्ध, शांति, धीर, अधीर। धीर मीन्स होता है धीरज धरना और अधीर मीन्स होता है किसी भी चीज के लिए आपको जल्दी करना। नेक्स्ट है बेटा मंगल, अमंगल, मूर्ख, बुद्धिमान, प्रसन्न, अप्रसन्न। प्रसन्न मीन्स होता है खुश होना और अप्रसन्न मीन्स दुखी होना। हानि, लाभ, जीवन, मरण, उतार, चढ़ाव, प्रातः, साय। प्रातः मीन्स सुबह और साय मीन्स शाम। प्राचीन, प्राचीन मीन्स हो जाएगा पुराना और प्राचीन का विलोम शब्द नवीन, नवीन मीन्स नया। नेक्स्ट है बेटा आकाश, उसका उल्टा हो जाएगा पाताल। सफल, असफल, जय, पराजय। जय मीन्स जीत जाना और पराजय मीन्स हार जाना। विद्वान, विद्वान का उल्टा मूर्ख, तेज, धीरे। और नेक्स्ट है देव, देव का उल्टा होगा दानव, आवश्यक, अनावश्यक, सुगंध, दुर्गंध, स्वाधीन का उल्टा पराधीन। स्वाधीन मीन्स स्वतंत्र होना और पराधीन मीन्स परतंत्र होना, गुलाम, गुलामी। ओके बेटा, आजादी, स्वाधीन मीन्स आजादी और पराधीन मीन्स गुलामी। हर्ष, हर्ष का मतलब होता है खुशी और शोक का मतलब होता है बेटा दुखी होना। ठीक है, तो ये थे आपके विलोम शब्द और मुहावरे। अब मैं होमवर्क में कुछ मुहावरे और विलोम शब्द आप लोग को दे रही हूँ जो आपको खुद से बनाना है और ये आपके सिलेबस के अंदर का ही है। तो आप देख लीजिए, आँख का तारा है, आँख का तारा बहुत प्यारा, दांत खट्टे करना, हराना, गले का हार होना, बहुत प्यारा होना, पेट में चूहे कूदना, बहुत भूख लगना, हृदय से लगाना, गले से लगाना, हिम्मत न हारना। हिम्मत न हारने का अर्थ होता है साहस न छोड़ना, दिन रात एक करना, परिश्रम करना, मेहनत करना, नीचा दिखाना, किसी का अपमान करना, मुंह की खाना, हार जाना, पीठ थपथपाना। पीठ थपथपाने का अर्थ हो जाएगा शाबाशी देना और लाल पीला होना। लाल पीला होने का अर्थ होता है बेटा क्रोधित होना, गुस्सा होना। और ये है विलोम शब्द। पूर्ण, अपूर्ण, आसान, मुश्किल, उदय, अस्त, रुचि, अरुचि, सावधान, असावधान, आशा का निराशा, युद्ध, शांति, प्राचीन, नवीन, विद्वान, मूर्ख, स्वाधीन का हो जाएगा पराधीन और हर्ष का शोक। तो इसको आप लोग क्या करोगे, होमवर्क में अपनी हिंदी वन की कॉपी में इसको अच्छे से राइट करना है और आपको याद करना है। Thank you बेटा।